अखिलेश यादव का बेगद गंभीर आरोप आजम खान को जान बूच कर परिशान कर रही भाजबा सरकार रामपूर के दोरे पर जोहर यूनिवर्सिटी से समाजवादी पार्टी के साइकल यात्रा को रवाना करने वाले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश सरकार पर बेगद गंभीर आरोप जड़ा है लखनों में समाजवादी पार्टी के कारेले में साइकल यात्रा करने वालों का स्वागत करने की बाद अखिलेश यादव ने मीडिया को संबोधित किया उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी तथा समाजवादी पार्टी के राश्ट्री अध्यक्ष अखलेश यादव ने कहा कि प्रदेश के योगी आदितनात सरकार रामपूर तथा देश के लोग प्रियनेता आजम खान को फरजी केस में फसा जान बूच कर परिशान कर रही है गामपूर से समाजवादी पार्टी के सांसद आजम खान के साथ वा उनके परिवार को भाजबा जान बूच कर परिशान कर रही है अखलेश ने कहा कि भाजबा की साज़िश है कि आजम खान का जोहर विश्य विद्याले बंद हो जाए आजम खान पर राजनीती से प्रेरित केस लिखे गए है ताना चाही तरीके से विपक्ष की आवाज दबाई जा रखी है